हेलो गाइस, कैसे हैं आप? हम आपको वंस अगेन ICT की trainings के प्लेटफॉर्म पे आपको welcome करते हैं। हमारी जो series Microsoft Windows as an operating system इसमें हमने स्टार्ट की थी, तो आज हम मोस्ट डिमांडिंग ऑप्शंस को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारे पास आज की जो ऑप्शन है वो है आप अपने माउस पॉइंटर को हाईलाइट कैसे करते हैं। तो ये कुछ थ्योरेटिकल इसकी आपको इम्प्लीमेंटेशन इंशाल्लाह अभी आपसे मैं शो करूंगा कि आपने mouse pointer highlight main objective क्या होता है। Add a visual indicator to your mouse pointer cursor for better visibility. ये वेबसाइट आपके सामने और ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, तो आप इस वेबसाइट पे विजिट करें और यहाँ पे हमारे पास टैब आपको यहाँ पे software, gallery, help, forum and people, इसमें आप गैलरी पे आप क्लिक करते हैं और गैलरी पे क्लिक करने के बाद ये आपके पास लेटेस्ट एडिशंस हैं, डिफरेंट माउस की आपको कर्सर्स की फाइल्स अवेलेबल हैं। जस्ट इसको आपने डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद इसको आपने विंडोज़ के अंदर कर्सर फोल्डर के अंदर आपने अवेलेबल करवा देना है। कर्सर हाईलाइट को सर्च भी कर सकते हैं। सर्च पे आप जैसे क्लिक करेंगे ये आपको डिफरेंट वैरायटी ऑफ ऑप्शंस हो जाएंगी। यहाँ पे एक हाईलाइट सेट कर्सर्स, इसको आप क्लिक कर दें और ये स्मॉल काइंड ऑफ फाइल होती है, इसको आप जस्ट डाउनलोड करें और ये आपको लिस्ट ऑफ कर्सर इस फोल्डर में आपको मिल जाएंगे। इसमें से जो आपको रिक्वायर्ड हो आपकी फाइल्स हैं, इनको कॉपी कर लें और इसको अवेलेबल कर दें फोल्डर में जो आपके पास सी ड्राइव के अंदर विंडोज़, और विंडोज़ फोल्डर के अंदर आपको जिस तरह के यहाँ पे व्यूवर्स दिख रहा होगा, इसमें यहाँ पे हमारे पास कर्सर्स के नाम से फोल्डर है। इस फोल्डर में ऑलरेडी जो इंस्टॉल्ड हैं कर्सर्स की shapes different kind of events के साथ जो आप कनेक्ट कर सकते हो पॉइंटर की शेप को, तो यहाँ पे आप जस्ट राइट क्लिक करके पेस्ट करते हैं। परमिशन रिक्वायर्ड होगी, जस्ट कंटिन्यू कर दें, यस। कोई भी एक्टिविटी जो विंडोज़ में कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स के अंदर आप कोई चेंजेस करते हो तो इसमें आपको अलाउ करना पड़ता है। एडमिनिस्ट्रेटर परमिशन के साथ आपको ये अवेलेबल हो जाएगा। एज ए स्टैंडर्ड यूज़र ये एक्टिविटी पॉसिबल नहीं है, एज ए एडमिनिस्ट्रेटर आपने ये परफॉर्म कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसको पेस्ट कर दो तो नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन होती है कि आप माउस की सेटिंग में चले जाएं। तो यहाँ पे हमारे पास सर्च बार है, यहाँ पे जस्ट आप या कंट्रोल पैनल के थ्रू स्विच करना चाहें कंट्रोल पैनल के थ्रू भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास माउस सेटिंग, और माउस सेटिंग पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं Additional mouse settings, control panel के थ्रू भी आप स्विच कर सकते हैं। तो ये व्यूअर्स जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास एक बॉक्स माउस प्रॉपर्टीज़ का हो गया और यहाँ पे आपने पॉइंटर्स पे आपने क्लिक करना है। ये पॉइंटर्स में ऑलरेडी आपके पास कुछ डिफरेंट काइंड ऑफ स्कीम्स भी अवेलेबल हैं, इनको भी आप क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमें इस वक्त रिक्वायर्ड है, हमें येलो हाईलाइट कलर पॉइंटर यहाँ पे सेट करना है। तो उसके लिए आपने जस्ट नॉर्मल सेलेक्ट, आपने कस्टमाइज की ऑप्शन और यहाँ पे ब्राउज बटन, और ब्राउज बटन में यहाँ पे आपको जो अभी आपने डाउनलोड किए थे कर्सर्स की फाइल्स को, वो आपको अवेलेबल हो चुकी हैं। तो यहाँ से आपने जो है सिलेक्ट भी कर सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको yellow highlight.cur cursor file को सिलेक्ट करके ओपन कर दें और ओपन करने के बाद जस्ट आपने अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद ये आपको कर्सर जो है अवेलेबल हो जाएगा और इस तरह व्यूअर्स आप इस कर्सर को, हाईलाइट कर्सर को अपनी डिफरेंट एप्लीकेशन में इसको यूज़ कर सकते हो। As a presenter, as a teacher आप अपनी ऑडियंस को जो है फोकस रखने के लिए इस पॉइंटर को हाईलाइट शेप में लेके आ सकते हो। तो ये जी आज का हमारा जो एक स्मॉल काइंड ऑफ वीडियो जिसमें आपको बताया ये गया कि आपने mouse pointer को हाईलाइट फॉर्म में डिफरेंट कलर्स के साथ आप किस तरह कर सकते हो। तो ये आप मज़ीद कुछ वीडियोस इंशाल्लाह आपसे शेयर की जाएंगी। तो आप व्यूअर्स से हमारी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आने वाली कुछ वीडियोस जो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेंगी और आप अपनी रूटीन में इनको अपने लिस्ट में ऐड कर सकते हो। बहुत शुक्रिया, thank you very much.